हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए practice set में जो कि बिहार दारोगा mains exam को लेकर के है। सो आप इस practice set को लगाइए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आप कितने प्रश्न को सही कर पा रहे हैं। आज का ये practice set 54 है, ठीक है, इसमें जिसमें टोटल 50 प्रश्न है। आप इन सभी प्रश्नों को पहले खुद से सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, और लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप कितने प्रश्न को सही कर पा रहे हैं। अगर इससे पहले आपने उन सारे practice set को नहीं लगाया तो पहले आप उनको जरूर लगा लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन दोनों जगह पे मिल जाएगा, आप जरूर से उन सारे practice set को लगा लीजिएगा। अच्छे अच्छे प्रश्न उसमें इंक्लूड किए गए हैं, ठीक है। और अगर आप इन सभी का pdf आसानी से प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए मेरा व्हाट्सअप या Teligram ग्रुप को ज्वाइन करना होगा। वहाँ से लिंक, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ से आप इसकी pdf को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सो फ्रेंड्स, आज का पहला प्रश्न है, हाइड्रोजन परमाणु के न्यूक्लियस में प्रोटॉन की संख्या कितनी होती है? सही जवाब है ऑप्शन बी एक, ठीक है, मात्र एक जो है प्रोटॉन की संख्या होती है हाइड्रोजन के परमाणु के न्यूक्लियस में, ठीक है। तो सही जवाब होगा ऑप्शन बी, आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को, ठीक है। अगला प्रश्न है, इंद्रधनुष में किस रंग का विक्षेपण सबसे अधिक होता है? सही जवाब है ऑप्शन ए बैंगनी, ठीक है, इंद्रधनुष में बैंगनी कलर का जो सबसे ज्यादा विक्षेपण होता है, सही जवाब होगा ऑप्शन ए। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक चीज़ आपको और बता रहा हूँ, अगर आपके भाई बहन है, छोटे भाई बहन है, या फिर आपके रिलेशन में या फिर आपके कोई भी जान पहचान में ऐसा स्टूडेंट्स है जो 10th board का एक परीक्षा देने वाला था पर वो अपना तैयारी जो है वो किसी लॉकडाउन की वजह से नहीं कर पा रहा है, वो स्कूल नहीं जा पा रहा है, तो ऐसे स्थिति में मेरे ही फ्रेंड्स के द्वारा एक अच्छा इनिशिएटिव शुरू किया गया है, ठीक है। वहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे इनरोल कर चुके हैं, वो लोग काफ़ी अच्छे और अट्रैक्टिव प्राइस में पूरी जो बोर्ड्स की तैयारी है वो करवा रहे हैं, 10th boards की तैयारी जो है वो करवा रहे हैं। वहाँ पे ऑलरेडी बहुत सारे बच्चे इनरोल कर चुके हैं। सो आप ज़रूर अपने जो भी रिलेशन में है या फिर अपने छोटे भाई बहन को ज़रूर रिकमेंड कीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, या फिर आप डायरेक्टली गूगल क्रोम पे भी सर्च कर सकते हैं W W dot wifi schooling dot com, ठीक है। तो आप ज़रूर से एक बार विजिट कर लीजिएगा, ये काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी इनरोल कर चुके हैं, ठीक है। सो चलिए आज के अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, पायराडॉक्सिन किस विटामिन का रासायनिक नाम है? सही जवाब होगा ऑप्शन बी विटामिन बी सिक्स, ठीक है। विटामिन बी सिक्स का जो रासायनिक नाम है वो, वो है पायराडॉक्सिन, ठीक है। तो सही जवाब है ऑप्शन ए, आपको जरूर से याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा लेड मिश्र धातु नहीं है? सही जवाब है ऑप्शन डी गन मेटल, ठीक है। गन मेटल जो है वो एक मिश्र धातु नहीं है, सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? सही जवाब होगा ऑप्शन डी शाहजहां, ठीक है। शाहजहां के द्वारा जामा मस्जिद का निर्माण जो है वो करवाया गया था, ठीक है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको जरूर से इस क्वेश्चन को याद रखना है। अगला प्रश्न है, वायुमंडल की न्यूनतम परत कहलाती है?
सही जवाब है ऑप्शन बी क्षोभ मंडल, ठीक है। जो सबसे निचले परत है उसको हम क्षोभ मंडल कहते हैं, ठीक है। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करें। सूची वन में लिखा हुआ है बंगलुरु, मुंबई, जयपुर और कोलकाता, मतलब ये शहर का नाम है और इधर उपनाम से जिनको जाना जाता है वो लिखा हुआ है, ठीक है। तो बेंगलुरु को भारत का बगीचा कहते हैं, ठीक है। मुंबई को गेटवे ऑफ इंडिया कहते हैं, जयपुर जो कि गुलाबी शहर के नाम से प्रसिद्ध है, कोलकाता महलों का शहर, ठीक है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, ए का टू, ए का टू, बी का थ्री एंड सी का फोर एंड डी का वन, ठीक है। तो सही जवाब है ऑप्शन बी, आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी रक्त कोल्ड ब्लडेड जानवर है? सही जवाब है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, ठीक है। छिपकली, मेंढक और मछली, ये तीनों जो है वो कोल्ड ब्लडेड जानवर हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, सूची वन और सूची टू को सुमेलित करें। इस तरफ लड़ाई का मतलब लड़ाई वाला जगह दिया हुआ है, इस दूसरे तरफ राज्य दिया हुआ है, तो आपको सही मिलान को है करना है, बताना है, सुमेलित करना है, ठीक है। हल्दी घाटी जो कि राजस्थान राज्य से संबंधित है, पानीपत जो कि हरियाणा से, बक्सर जो कि बिहार से और पलासी जो कि पश्चिम बंगाल से। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन ए, ए का फर्स्ट, बी का सेकंड, सी का थर्ड एंड डी का फोर, ठीक है। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू को सुमेलित करें, ठीक है। एक तरफ है रासायनिक का नाम और दूसरे तरफ उसका कार्य दिया हुआ है, ठीक है। पहला है जियोलाइट, ठीक है। जियोलाइट का जो कार्य होता है वो पानी का मृदुकरण करने के लिए, तो ए का थर्ड हो जाएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस ढलाई के कार्य में यूज करते हैं, बी का फोर हो जाएगा। और अल्ट्रा अल्ट्रा मरीनिस, ठीक है, इसका जो है इस्तेमाल धुलाई कार्य के लिए किया जाता है। और कार्बोरेंडम का यूज तो आप सभी को पता है कांच काटने के लिए यूज किया जाता है। तो इस हिसाब से सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ठीक है। आपको जरूर इस क्वेश्चन को याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, सूची वन और सूची टू को सुमेलित करें। इधर इस तरफ है आंदोलन और इस तरफ है राजनेता, मतलब जो नेता थे उनका नाम दिया हुआ है, तो इसका सुमेलित करना है। सविनय अवज्ञा आंदोलन जो कि महात्मा गांधी से संबंधित है, तो ए का हो जाएगा थर्ड। भारतीय गुरु होम रूल शासन जो कि बाल गंगाधर तिलक से संबंधित है, तो बी का फर्स्ट हो जाएगा। और आदर्श परिमिति नेता जो कि जी के गोखले यानी कि गोपाल कृष्ण गोखले हैं, और ब्रह्म समाज की स्थापना जो है राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया था, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है।
आपको जरूर से इस क्वेश्चन को याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सम्मिलित करें, ठीक है। इस तरफ है गैस का नाम और इस तरफ उसका रासायनिक नाम है, तो आपको दोनों को सुमेलित करना है। प्राकृतिक गैस यानी कि इसको सी एच फोर कहते हैं, हास्य गैस, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं एन ओ एन टू ओ, ठीक है। और शुष्क बर्फ जिसको सी ओ टू बोला जाता है और अमोनिया को एन एच थ्री बोला जाता है, आप सभी को पता ही होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का इस हिसाब से सही जवाब होगा ऑप्शन सी, ठीक है। तो आपको जरूर से इस क्वेश्चन को याद रखना है। अगला प्रश्न है, सूची वन और सूची टू को सुमेलित करें, ठीक है। इस तरफ है राज्य का नाम और इस तरफ उसके कैपिटल का नाम है, ठीक है। तो आपको इसको सुमेलित करना है। मिजोरम का जो कैपिटल है वो है आइजॉल, नागालैंड का कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश का ईटानगर और मणिपुर का इम्फाल, ठीक है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। ए का फोर यानी कि मिजोरम का आइजॉल और बी का थ्री यानी कि नागालैंड का कोहिमा, अरुणाचल प्रदेश का हो जाएगा ईटानगर यानी कि दो और ये थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा, सॉरी ऑप्शन सी होगा इस क्वेश्चन का सही जवाब, ठीक है। तो आपको जरूर से इस क्वेश्चन को याद रखना है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन सी गैस बाहर निकलती है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी ऑक्सीजन, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रिया के दौरान जो है ऑक्सीजन बाहर निकलती है। सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम क्या है? सही जवाब है ऑप्शन बी न्यूक्लियॉइड में पाई जाने वाली धागे के समान रचना जो कि अनुवांशिक कूट को ले जाती है। सही जवाब होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा की मांग कहाँ हुए अधिवेशन में रखी गई थी? सही जवाब होगा ऑप्शन सी फैजपुर, ठीक है। फैजपुर के अधिवेशन में ही ये सबसे पहले रखा गया था, ठीक है। तो आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को। अगला प्रश्न है, एक तत्व के परमाणु दूसरे सभी तत्वों के परमाणु से निम्नलिखित में भिन्न होते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन ए परमाणु की संख्या और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, हाइग्रोमीटर किसे नापने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? सही जवाब होगा ऑप्शन सी वायुमंडल में व्यापक आर्द्रता को, यानी कि आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज करते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, गर्म मौसम के दौरान पंखे से सुख मिलता है, इसका कारण है?
सही जवाब है ऑप्शन सी, हमारा पसीना जो है जल्दी सूख जाता है, इसके कारण से हमें सुख मिलता है। सही जवाब होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है योगेंद्र, सॉरी ये मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे यूएन है। यूएन सुरक्षा परिषद में कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? सही जवाब है ऑप्शन ए फाइव, फाइव जो है वो अस्थायी सदस्य हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सा खिलाड़ी उसके खेल से सही मिलान नहीं करता है? सही जवाब है ऑप्शन सी लिएंडर पेस। ठीक है, लिएंडर पेस फुटबॉल से नहीं बल्कि टेबल टेनिस सॉरी टेनिस से संबंधित है। ठीक है, वहीं पे ध्यानचंद जो है वो हॉकी से संबंधित है, सैयद मोदी जो है वो बैडमिंटन से, भीषण सिंह बेदी जो है वो क्रिकेट से। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी गलत है? सही जवाब है ऑप्शन ए पोलियो बंदर। ठीक है, ये जो जोड़ी है वो बिल्कुल गलत है। प्लेग जो है वो चूहा से है, रेबीज कुत्ता से और टेम्पवर्म ये सुअर से। ठीक है, तो सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस किसे किसकी नियुक्ति जो है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं होती है? सही जवाब है ऑप्शन ए लोकसभा के अध्यक्ष। ठीक है, लोकसभा के अध्यक्ष जो है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नहीं नियुक्त किया जाता है। ठीक है, बाकी भारत के प्रमुख न्यायाधीश भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किया जाता है, सेना प्रमुख को भी राष्ट्रपति ही नियुक्त करते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी गलत है? सही जवाब है ऑप्शन बी अफ्रीदी उत्तर पश्चिमी अफ्रीका, बिल्कुल गलत है। ठीक है, तो सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन से देश की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा भारत से जुड़ी हुई है? सही जवाब है ऑप्शन ए बांग्लादेश। ठीक है, बांग्लादेश के साथ भारत का सबसे ज़्यादा जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा जुड़ा हुआ है। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में कौन सा प्राणी स्तनधारी नहीं है? सही जवाब है ऑप्शन ए मछली। ठीक है, मछली जो है वो स्तनधारी नहीं है। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है क्लोज्ड इकोनॉमी से तात्पर्य उस अर्थव्यवस्था से है जिसमें, सही जवाब होगा ऑप्शन डी आयात तथा निर्यात नहीं होते हों, ना तो आयात और ना ही निर्यात होते हों, तो वैसे स्थिति को हम क्लोज्ड इकोनॉमी कहते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है रेगिस्तान में बादल अवशेष होकर क्यों नहीं बरसते हैं? सही जवाब है ऑप्शन डी कम आर्द्रता के कारण, यानी कि लो ह्यूमिडिटी के ह्यूमिडिटी के कारण ही रेगिस्तान में जो आवेश होकर बादल नहीं बरस पाते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन डी।
अगला प्रश्न है, पुरस्कार और संबंधित क्षेत्रों को निम्नलिखित जोड़ियों में से कौन सी जोड़ी का मेल सही नहीं है? सही जवाब है ऑप्शन सी पुलित्जर पुरस्कार, जो कि धर्म विकास से नहीं बल्कि पुलित्जर जो पुरस्कार है वो आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, वहीं पे कलिंग पुरस्कार जो है वो विज्ञान की प्रसिद्धि के लिए दिया जाता है, बुकर प्राइज साहित्य के लिए और बोरलॉग पुरस्कार कृषि के लिए। तो आपको ये सारे याद रखने हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं बहुत ही ज़्यादा बार। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी नदी विंध्याचल और सतपुड़ा के पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है? सही जवाब है ऑप्शन ए नर्मदा नदी। ठीक है, नर्मदा नदी जो है वो विंध्याचल और सतपुड़ा के पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, डोलड्रम इन इनमें से संबंधित है। सही जवाब है ऑप्शन ए भूमध्य रेखा के निकट प्रशांत और हल्की परिवर्तनशील हवाओं का क्षेत्र को डोलड्रम कहते हैं। सही जवाब होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, वह सिद्धांत जिसके अनुसार जनसंख्या गुणोत्तर श्रेणी में बढ़ती है जबकि आहार उत्पादन अंकगणितीय श्रेणी में बढ़ता है, यह निम्नलिखित से संबंधित है। सही जवाब है ऑप्शन बी ग्रेसम। ठीक है, ग्रेसम से ये संबंधित है। सही जवाब होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी रेलगाड़ी देश के सबसे बड़े लंबी रेल मार्ग पर चलती है? सही जवाब है ऑप्शन बी जम्मू कन्या का कन्याकुमारी एक्सप्रेस। ठीक है, जम्मू कन्याकुमारी जो एक्सप्रेस है वो देश के सबसे बड़े लंबी रेलवे मार्ग पे चलती है। सही जवाब होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, आंखों के स्वस्थ रखने के लिए कौन सा विटामिन सहायक है? सही जवाब है ऑप्शन डी विटामिन ए। ठीक है, विटामिन ए जो है वो सहायक है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा शहर में आईआईटी तकनीक संस्थान नहीं है? सही जवाब है ऑप्शन बी कोलकाता। ठीक है, कोलकाता में कोई भी आईआईटी नहीं है, बाकी कानपुर में आईआईटी है, गुवाहाटी में आईआईटी है और आईआईटी रुड़की में आईआईटी है। ठीक है, तो आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को। सही जवाब है ऑप्शन बी, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है। ठीक है, अगला प्रश्न है, मारुद्वीप आवेशिस किससे संबंधित है? सो मारुद्वीप या ओएसिस जो है वो रेगिस्तान से संबंधित है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। ठीक है, अगला प्रश्न है, टिश्यू कल्चर का अध्ययन किसके लिए उपयोगी है?
सही जवाब है ऑप्शन डी अनुवांशिकी के लिए। ठीक है, अनुवांशिकी के लिए टिश्यू कल्चर का अध्ययन जो है वो बहुत जरूरी है। सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, जाली दस्तावेजों का पता निम्नलिखित में से किन किरणों के द्वारा लगाया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन ए पराबैंगनी किरणों के द्वारा। ठीक है, पराबैंगनी किरणों के द्वारा जाली दस्तावेजों का पता जो है वो लगाया जा सकता है। सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, कीट निम्नलिखित से संबंधित है। सही जवाब है ऑप्शन डी ऑर्थोपोडा से। ठीक है, कीट जो है वो ऑर्थोपोडा समूह से संबंधित है। सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, एशिया और यूरोप में संतुलित घास स्थल कहलाती है। सही जवाब है ऑप्शन सी स्टेपीज। ठीक है, स्टेपीज कहलाते हैं एशिया और यूरोप में जो संतुलित घास का मैदान है, ठीक है, उसको हम स्टेपीज कहते हैं। सही जवाब है ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र और राज्य की जोड़ी मेल सही नहीं खाती है? सही जवाब है ऑप्शन बी बुंदेलखंड राजस्थान। बिल्कुल गलत है, बुंदेलखंड जो है वो उत्तर प्रदेश से संबंधित है। ठीक है, वहीं पे सौराष्ट्र जो है वो गुजरात में है, तेलंगाना आंध्र प्रदेश में है, विदर्भ जो है वो महाराष्ट्र में है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी। आपको इन सारे पॉइंट्स को याद रखने हैं, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, बीओपी किससे संबंधित है? सही जवाब है ऑप्शन बी शेष विश्व के किए गए सभी आर्थिक लेन देन से संबंधित है बीओपी। ठीक है, तो आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार का नाम कौन से देश के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर है? सही जवाब है ऑप्शन बी फिलीपींस। ठीक है, फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति के नाम पर ही रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। ठीक है, और इसको एशिया का एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। तो आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी पुस्तक जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखी गई है? सही जवाब है option D discovery of India. ठीक है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया जो पुस्तक है वो जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा लिखा गया है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, आपको जरूर से याद रखना है। इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, सामान्य भंजन किस अयस्क में किया जाता है? सही जवाब है ऑप्शन बी सल्फाइड अयस्क। ठीक है, सल्फाइड अयस्क में सामान्य भंजन जो है उसका अयस्क किया जाता है। सही जवाब है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, स्वामी विवेकानंद किस स्थान पर हुए धार्मिक सम्मेलन में प्रसिद्ध हुए हैं? सो फ्रेंड्स ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, शिकागो में फ्रेंड्स ये प्रसिद्ध हुए थे। ठीक है, तो सही जवाब है ऑप्शन सी। बहुत आसान पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, आपको जरूर से याद रखना है इस क्वेश्चन को। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सिंधु घाटी सभ्यता के संबंध में सही है?
सही जवाब है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। उनके घर ईंटों के बने थे, ये बिल्कुल सही है। सभा भवन की खोज मोहनजोदड़ो में हुई है, ये भी बिल्कुल सही है। घर की निर्माण योजना में खुला चौक का मुख्य लक्षण था, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय पूसा कहाँ स्थित है? सही जवाब है ऑप्शन डी बिहार। ठीक है, बिहार राज्य में राजेंद्र कृषि विश्वविद्यालय जो कि पूसा में स्थित है। सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, मेघना निम्नलिखित में से किन दो नदियों का सम्मिलित धारा है? सो सही जवाब है गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी। ठीक है, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के सम्मिलित धारा को मेघना कहा जाता है। ठीक है, जो बांग्लादेश में बहता है। सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, हरित बाली रोग किस फसल से संबंधित है? सही जवाब है ऑप्शन ए सरसों। ठीक है, सरसों से संबंधित है हरित बाली रोग। ठीक है, तो आपको जरूर से याद रखना इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन ए। ठीक है, सो फ्रेंड्स आई होप कि आज का ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके का कंटेंट आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। सो आप सबके लिए लास्ट में एक आप सबके लिए प्रश्न है जिसका अटेम्प्ट जो है, अगर आपको ये प्रश्न का उत्तर पता है तो आपको कमेंट सेक्शन में इसका उत्तर देना है। ठीक है, क्वेश्चन है महात्मा गांधी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? आपके सामने ये चार ऑप्शन है, आप इन ऑप्शंस को अगर आपको पता है आंसर तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर इसका अटेम्प्ट कीजिएगा। ठीक है, so thanks for watching this video and as usual may God bless you. Thanks.